हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग मेंडलीफ की periodic table डिस्कस करने जा रहे हैं, जो Class 10 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है। यहाँ से बोर्ड क्या करता है, बहुत सारे क्वेश्चन कुछ पूछता है, ठीक है। तो बहुत से बच्चों का कंफ्यूजन हो जाता है एग्जाम ड्यूरेशन में कि मॉडर्न periodic table और मेंडलीफ periodic table में क्या डिफरेंस था। तो पहले इसको क्लियर कर देते हैं। जो मॉडर्न periodic table हम long form of the periodic table पढ़ते हैं वो किसके एटॉमिक नंबर के अकॉर्डिंग बनी है, क्लियर है। लेकिन जो आपकी मेंडलीफ periodic table थी ना, वो किसके अकॉर्डिंग बेटा थी, वो आपके एटॉमिक मास के, इंक्रीजिंग ऑफ एटॉमिक मास के, ये एक उसका पीरियोडिक फंक्शन था या पीरियोडिक लॉ था, क्लियर है। मेंडलीफ ने क्या किया था, total number of the 63 elements को अरेंज किया था, क्लियर है। उसी periodic table को हम लोग थोड़ा सा देखने जा रहे हैं, क्योंकि जब तक देखेंगे नहीं किसी चीज को तब तक कोई चीज क्लियर होगी नहीं, ठीक है। तो चलते ही बात करने के लिए, देखो यहाँ पे क्या है, ठीक है, ठीक है, देखो यहाँ पे क्या कर दिया गया है, जो मॉडर्न, जो मेंडलीफ की मॉडर्न periodic table थी, एग्जैक्टली जो मेंडलीफ ने बनाया था, उसमें नोबल गैस को, नोबल गैस ना जो ये तुम्हारा दिया गया है ना जीनॉन वाला, इस ग्रुप को क्या किया गया था, ऐड नहीं किया गया था। बहुत टाइम बाद कहा जाए ना, नोबल गैस को मेंडलीफ की periodic table में स्पेस दिया गया था, पहली चीज, ठीक है। फिर ये काउंट करो, देखो फर्स्ट सेकंड, ठीक है, सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स और सेवन, ठीक है, और ये एट। अब इस चीज को ध्यान से समझो, इन्होंने क्या किया है, वन से लेके सेवन तक को ग्रुप और सब ग्रुप में डिवाइड किया है। वन से लेके सेवन को क्या किया है, ग्रुप और सब ग्रुप में डिवाइड किया था। देखो ना, a first second part, first second, ठीक है। लेकिन यहाँ पे इन्होंने क्या किया गया है, जो एट्थ वाला है उसको क्या कर दिया गया, तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया है। क्या किया है, एट्थ वाले को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया है, ठीक है। अब चल रहे हैं मेंडलीफ की periodic table के बारे में डिस्कशन करने के बारे, ठीक है। इन्होंने कुछ किया, इन्हें फादर ऑफ periodic table भी कहा जाता है, क्लियर है।
ठीक है, चल रहे देखो मेंडलीफ अरेंज द एलिमेंट, ठीक है, known the order of the increasing of atom. मतलब कहने का मतलब ये है, मेंडलीफ ने अपनी जो periodic table बनाई थी ना, उसमें उसने क्या किया था, इंक्रीजिंग ऑफ एटॉमिक मास के अकॉर्डिंग क्या किया था, एलिमेंट को अरेंज किया था। कहने का सिंपल सा ये मतलब है, जिसका एटॉमिक मास क्या था, कम था, जिसका एटॉमिक मास क्या था, कम था, वो पहले था, और जिनका एटॉमिक मास क्या था, बड़ा था, या फिर कहा जाए ग्रेटर था, उनको बाद में रखा गया। ठीक है, अगर मैं ये कहूँ ए का एटॉमिक नंबर वन था और बी का एटॉमिक नंबर टेन था, तो वन वाला बेटा पहले आएगा इंक्रीजिंग ऑफ एटॉमिक मास के अकॉर्डिंग, ठीक है, और टेन वाला बेटा बाद वाले में आएगा। ठीक है, क्लियर है। इंक्रीजिंग ऑफ एटॉमिक मास में ये बेटा डिफरेंस होता है। ठीक है, बहुत दिमाग से ध्यान से सुनना। ठीक, इसका जो नेक्स्ट पॉइंट है, Mendeleev divided his periodic table, ठीक है, इनटू एट वर्टिकल कॉलम। ठीक है, इन्होंने क्या किया था, एट वर्टिकल कॉलम, क्लियर है, जिसको क्या कहा गया बेटा, ग्रुप कहा गया। मतलब अगर आपसे ये पूछता है कि मेंडलीफ के periodic table में कितने ग्रुप्स थे बेटा, तो एट ग्रुप्स थे। ठीक है, सेवन ग्रुप को क्या किया गया था, ग्रुप सब ग्रुप में डिवाइड किया गया था, और लास्ट वाले को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया था। क्लियर है। अब चलते हैं, ए, इसको क्या कहा गया, ग्रुप कहा गया। ठीक है, एट वर्टिकल कॉलम को बेटा क्या कहा गया, ग्रुप कहा गया। And seven horizontal rows are known as क्या बेटा, पीरियड। तो कहने का मतलब ये है कि ग्रुप बेटा आपके उसमें कितने थे बेटा, एट थे, और पीरियड कितने थे बेटा ना, कितने थे बेटा, सेवन थे। क्लियर है। दूसरी चीज, नो प्लेस, नोबल गैस को कोई प्लेस नहीं दिया गया था। ठीक है, नोबल गैस को जब बाद में डिस्कवरी हुई तो फिर बाद में दे दिया गया। ठीक है, he arrange the element in such a way that's element with similar properties fell into the same vertical column.
of the periodic table, thus grouping of the together with the same element similar properties. कहने का ये मतलब है, कहने का ये मतलब है जिनकी भी प्रॉपर्टीज, जिनकी भी प्रॉपर्टीज बेटा सेम थी ना, उनको सेम ग्रुप में रखा गया। ये तो आज भी रखा गया है ना, लेकिन स्टार्टिंग कहाँ से हुई थी? मेंडलीफ से, ठीक है। ये भी देखो सभी लोग एक दूसरे को क्या करते हैं, देखो क्लासीफाई आ, या फिर कहा जाए क्लासीफाई करने के बाद क्या होता है, थोड़ा सा मॉडिफाई करके बस लिख दिया गया था, ठीक है। He also predicted that some unknown element discover at the time to the, ठीक है। कहने का ये मतलब है, देखो बहुत सारे एलिमेंट, ठीक है, बहुत सारे एलिमेंट या फिर कहा जाए कुछ एलिमेंट क्या हुआ था उस टाइम डिस्कवर नहीं थे, ठीक है, उस टाइम एलिमेंट डिस्कवर नहीं थे, लेकिन मेंडलीफ ने बता दिया था कि कुछ टाइम बाद एक ऐसा कोई एलिमेंट मिलेगा जिसकी प्रॉपर्टीज उन्होंने क्या कर दी थी, पहले से ही बता दी थी, ठीक है। देखो ये उसी तरीके से था, अगर कोई तुम्हें पंडित जी जैसे देखते होगे ना, हम लोग क्या करते हैं, पंडित जी को मानते हैं और पंडित जी हाथ वाथ देख के क्या कर देते हैं, बता देते हैं कि तुम्हारा भविष्य ऐसा है ना, तुम्हारा फ्यूचर ऐसा है। और अगर बात उनकी क्या हो जाती है, सच हो जाती है, तो डेफिनेटली उनको हम लोग क्या करने लगते हैं, वैसे भी हम लोग रिस्पेक्ट तो करते ही हैं, लेकिन अगर सच हो, होती जाती है तो डेफिनेटली हम रिस्पेक्ट और भी ज़्यादा बढ़ती जाती है। क्लियर है ना? तो यहाँ पे भी यही हुआ, मेंडलीफ ने क्या किया, प्रिडिक्ट किया। मेंडलीफ ने यहाँ पे प्रिडिक्ट किया कि कुछ टाइम बाद कुछ एलिमेंट क्या होंगे, डिस्कवर होंगे, जिनकी प्रॉपर्टीज आज बता दिया। और सही बात है, ऐसा हुआ भी। अभी देखते हैं कौन कौन से एलिमेंट थे, ठीक है। तो ये सब इनकी क्या थी बेटा, अचीवमेंट थी भाई। अगर सपोज करो जो भाई कैसे हो सकता है, तुम्हारा कोई पास्ट तो ही तो बता सकता है ना, प्रेजेंट भी नहीं बता सकता है, या फिर कहा जाए फ्यूचर तो बिल्कुल ही नहीं बता सकता है ना, लेकिन इन्होंने बता दिया था भाई, डेफिनेटली इनकी अचीवमेंट थी। ऐसा नहीं कि इनके पास कोई ऐसा कोई शास्त्र वास्त्र था, ऐसा कुछ भी नहीं था, बस इनकी प्रिडिक्शन इतनी बढ़िया थी एलिमेंट्स के बारे में। अगर इसको और अच्छे से बताएँ तो बेटा मालूम है इन्होंने क्या किया था, ताश के पत्तों के साथ अपनी periodic table की फॉर्मेशन की थी, ठीक है, ताश के पत्तों के साथ। फिर कह रहा है he swapped the order of same element that the field the property is better, ठीक है। एक्स्ट्रा एग्जाम्पल तुम्हारा है atomic weight of the iodine is less than Atomic mass of the iodine less than the tellurium, hence iodine should be placed before the tellurium in the modern periodic table, periodic table, ठीक है। केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ आयोडीन, देखो इन्होंने क्या कर दिया था, ध्यान से सुनो, आयोडीन को क्या कर दिया था, टेलीरियम के साथ रख दिया था, ठीक है। लेकिन आयोडीन की प्रॉपर्टीज आज की डेट में किसके साथ मैच करती है, हेलोजन फैमिली के साथ ना, समझ रहे हो ना। फिर से स्लाइड को देखो, ध्यान से समझो। कह रहा है ही swapped the order of some element that the field their their properties better, ठीक है। The atomic weight of the iodine is less than क्या है, ऑफ द टेलेनियम, ठीक है, वो क्या है, लेस देन है किसका, टेलेनियम के। And hence iodine should be placed, वो प्लेस होना चाहिए था टेलेनियम से कहा पहले in Mendeleev periodic table. Clear है, समझ गए। टेलेनियम से क्या होना चाहिए था, पहले प्लेस होना चाहिए था। लेकिन तुमको ये पता है कि क्लोरीन की प्रॉपर्टीज बेटा किससे मैच करती है, क्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन से मैच करती है, ठीक है। नोबल गैस, देखो कह रहा है noble gas we are not known at the time. Noble gas क्या था, उस समय डिस्कवर नहीं था। जब मेंडलीफ की अपडेटेड periodic table आई तो उसमें क्या किया गया बेटा, इसको प्लेस दे दिया गया, इसकी पोजीशन, जिसे आप क्या कहा गया, जीरो ग्रुप कहा गया। क्लियर है, ऑफ द मेंडलीफ, ठीक है। When the gases we are discover the new group is called क्या, जीरो ग्रुप, ठीक है। तो आपसे यहाँ पूछ सकता है कि जीरो ग्रुप मेंडलीफ की periodic table में किन एलिमेंट्स को या फिर किन गैसों को रखा गया, ठीक है। तो वहां पे बेटा नोबल गैसों को रखा गया, जीरो ग्रुप। क्लियर है। या फिर ये भी पूछ सकता है कि first time, first time noble gas को किस ग्रुप में रखा गया, ठीक है। क्योंकि इससे पहले क्या हुआ था, नोबल गैस तो डिस्कवर थी ही नहीं बेटा ना, तो आपके न्यूलैंड में या डोबर्नियर में इसका कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था। यहाँ पे फर्स्ट टाइम क्या हुआ था, जब डिस्कवर उन्होंने प्लेस दे दिया था, ऐसा उन्होंने अरेंज किया था कि क्या पता ऐसा कोई एलिमेंट मिले, और वाकई मिला ऐसा एलिमेंट, ठीक है। फिर देखो उसको, उसके अगर उन्होंने प्लेस ना दिया होता तो कहीं ना कहीं बाद में क्या हो जाती, प्रॉब्लम आ जाती, और इनकी periodic table फिर पहले से उन्होंने दिमाग लगा दिया। टू ग्रुप्स ऑफ 14 एलिमेंट्स, ठीक है। देखो आपने मॉडर्न periodic table देखा होगा ना, मॉडर्न periodic table ऐसे, ऐसे मॉडर्न पीरियोडिक। यहाँ पे क्या किया गया है, यहाँ पे देखो दो पार्ट बनाया गया है ना भाई। ये यहाँ पे क्या है, लेंथेनाइड सीरीज है, एक्टिनाइड सीरीज है, लेंथेनाइड और एक्टिनाइड सीरीज है, क्लियर है। और सभी में 14 14 क्या है, एलिमेंट्स यहाँ पे प्रेजेंट है। लेंथेनाइड में 14 और एक्टिनाइड में भी 14 एलिमेंट्स क्या है, प्रेजेंट है, ठीक है। और ये मॉडर्न periodic table में कहाँ है, periodic table के नीचे साइड में ये प्रेजेंट है, ठीक है। तो आओ देखते हैं मेंडलीफ की periodic table में इनको किस पोजीशन पे रखा गया था, ठीक है। कह रहा है टू ग्रुप्स ना, 14 element each called lanthanide and actinide where is simplify placed at the bottom of the Mendeleev periodic original periodic table, ठीक है। कि मेंडलीफ की जो अपडेटेड periodic table आई थी ना, उसमें लेंथेनाइड एक्टिनाइड को भी क्या किया गया था, प्लेस दिया गया था bottom of the periodic table में, bottom of the periodic table में, ठीक है, नीचे की तरफ दिया गया था। एक ट्रेंड आ गया था, क्लियर है, कि लेंथेनाइड एक्टिनाइड को हम बॉटम में ही क्या कर सकते हैं, रख सकते हैं, ठीक है। वीडियो को लाइक कर देना यार, ठीक है, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करा देना अपने फ्रेंड से, और वीडियो को शेयर जरूर कर देना। चलो, the advantage of Mendeleev periodic table, हम चल रहे हैं बात करने के लिए advantage of the Mendeleev periodic table, clear है। सिस्टमैटिक स्टडी ना भाई, periodic table की नीड ही क्यों पड़ी थी, क्योंकि सिस्टमैटिक स्टडी करने के लिए हमको क्या पढ़ना था, मेंडलीफ periodic table की नीड पड़ी, ठीक है। अब सपोज करो फिर से वही एक कॉन्सेप्ट तुमको बताते हैं ना, अगर हम बच्चों को ना बहुत अच्छे से स्टडी करानी है ना, जैसे आप कभी देखते होगे ना किसी भी क्लासेस में, किसी भी क्लास में हर टाइप के बच्चे होते हैं। एक बच्चा बहुत मॉडरेट अच्छा पढ़ने में होता है, एक बच्चा एक्स्ट्रा ब्रिलियंट होता है, ठीक है, एक बच्चा थोड़ा सा उससे लो लेवल का होता है, एक बच्चा बदमाश होता है, और एक बच्चा बच्चा एकदम बज लोफर होता है ना। अब बात समझो ध्यान से ना, लोग क्या कर देते हैं, पढ़ाई के अकॉर्डिंग उन बच्चों को सेपरेट कर देते हैं। पढ़ाई के अकॉर्डिंग बेटा क्या कर देते हैं, सेपरेट कर देते हैं ना। पढ़ाई के अकॉर्डिंग नहीं सेपरेट करना चाहिए। अगर कोई बच्चा बदमाश है तो उसको अलग क्लास में कर देना चाहिए। कुछ बच्चे पढ़ने में वीक होते हैं और वो क्या करना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, लेकिन उनको किस क्लास में डाल दिया जाता है, बदमाश क्लास में, तो उस वजह से वो बच्चे पढ़ नहीं पाते हैं, ठीक है। तो अगर हमको सिस्टमैटिक किसी स्टडी करवानी है किसी बच्चे को ना, किसी भी चीज के बारे में, तो हमको क्या करना पड़ेगा मालूम है, हमको क्लासीफाइड करना पड़ेगा बच्चों को। ऐसे ग्रुप में जो बच्चे बहुत अच्छे पढ़ने में हैं उनको एक क्लास में, जो पढ़ने में थोड़े से कमजोर हैं, जो बदमाशी नहीं करते उनको दूसरे क्लास में ना। तो अब क्या होगा, जो बच्चा बिल्कुल नहीं पढ़ना चाहता, एकदम बज बदमाश है, उनको क्या होगा, वो एक क्लास में चल जाएँगे, मतलब एक दूसरे को डिस्टर्ब नहीं करेंगे, वो लोग अपना बदमाशी करेंगे, अपना जानेंगे, लेकिन इनकी वजह से वो बच्चे तो डिस्टर्ब नहीं होंगे जो पढ़ना चाहते हैं और पढ़ने में कमजोर हैं, ट्राई करते हैं। कुछ बच्चे ऐसा भी होता है कि ट्राई करते हैं और हर बच्चा चाहता है पढ़ना। मुझे तो ये, मैंने तो बहुत सारे बच्चों को देखा है, हर बच्चा टॉप करना चाहता है, लेकिन उसको प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिल पाती है, या फिर कहा जाए बस कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती है उसकी लाइफ में जिसकी वजह से बच्चा पढ़ने में कमज़ोर होता चलता चला जाता है। तो एक चीज़ अपनी लाइफ में याद रख लो, कोई भी बच्चा पढ़ने में कमज़ोर नहीं होता है, बिल्कुल एकदम माइंड में कर लो, ठीक है। चलो, तो सिस्टमेटिक स्टडी करने के लिए हमको क्या किया गया था, ठीक है, मॉडर्न इसकी Mendeleev periodic table की नीड पड़ी। फिर prediction of the new elements, देखो मैंने बता दिया था, प्रिडिक्ट किया गया था, प्रिडिक्ट किया गया था, क्लियर है। प्रिडिक्शन ऐसी थी कि इन्होंने कहा कुछ एलिमेंट बाद ना, कुछ एलिमेंट क्या होंगे तुमको दस साल बाद मिलेंगे ना, इनकी प्रॉपर्टीज आज बता दी गई और दस साल बाद मिले ऐसे एलिमेंट ना, तो डेफिनेटली उस आदमी की रिस्पेक्ट तुम्हारे मन में क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी ना। तो ऐसे रिस्पेक्ट किसको दिया गया था, मेंडलीफ को दिया गया था, ठीक। अब इस चीज को समझते हैं, prediction of the new element, ठीक है। He predict the existence of the few elements that was not known at the time, ठीक है, at the time he claimed that these elements would be discovered soon, he was right, ठीक है। उन्होंने बताया कि कुछ एलिमेंट कुछ टाइम बाद क्या होंगे, डिस्कवर होंगे, ठीक है, और उनकी प्रॉपर्टीज पहले ही बता दी थी, उसकी प्रॉपर्टीज क्या कर दी, पहले ही बताई थी जब वो डिस्कवर नहीं हुए थे, ठीक है। इस चीज को समझते हैं कैसे बताया था, चलो थोड़ा सा इसको समझाते हैं तुमको। हुआ क्या था, देखो ए एलिमेंट बी एलिमेंट ना, सपोज करो ए और सी एल, ए और ए और सी है, ठीक है। अब ए का एटॉमिक नंबर बेटा क्या है, वन है एटॉमिक मास, और इसका जो एटॉमिक मास है वो बेटा थ्री आ रहा है ना, इसका एटॉमिक मास क्या आ रहा है, थ्री आ रहा है।
यहाँ तक सो सही था। अब सपोज करो यहाँ पे डी और ई है ना, इसका एटॉमिक नंबर थर्टी है, इसका एटॉमिक नंबर एट्टी है ना। यहाँ तो ठीक था, बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं था एटॉमिक मास के बीच में, लेकिन यहाँ देखो बहुत ज्यादा एटॉमिक मास के बीच में क्या था, डिफरेंस था। तो इन्होंने प्रिडिक्ट कर लिया था, इन्होंने तुरंत ऑब्जर्व कर लिया था ऐसा कोई एलिमेंट इन फ्यूचर मिलेगा जो इन दोनों के बीच में क्या होगा, पाया जाएगा। ठीक है, चलो अब देखो, he predicted the properties of undiscovered elements. Eka aluminium, eka aluminium, eka aluminium का मतलब होता है ना, ईका मतलब वन, एल्युमिनियम, ठीक है, मतलब इसकी प्रॉपर्टीज अगर तुम्हें तुमसे ये कहूं ईका, ईका, आ, जैसे ईका सुधाकर ना, तो ईका सुधाकर का मतलब प्रॉपर्टीज किसके जैसे मिलेगी, मेरे जैसे ही। अगर मैं ये कहूं ईका सु-, ईका सुधाकर, तो समझो तुम्हारी प्रॉपर्टीज किससे मिलेगी, मुझसे। तो ईका एल्युमिनियम का ये मतलब है कि एल्युमिनियम की प्रॉपर्टीज से मिलता हुआ कोई एलिमेंट क्या होगा, इन फ्यूचर डिस्कवर होगा, ये समझो, समझ पाए। That could be placed below the aluminium his periodic table when his element is called क्या, गैलियम। और वो एलिमेंट कौन सा था बेटा, गैलियम था। कुछ टाइम बाद मिला, ठीक है, कुछ टाइम बाद मिला और उसका नाम क्या रखा गया था, गैलियम। It was discover 1875। वो प्र-, अ, जो एलिमेंट गैलियम था उसकी जो डिस्कवरी हुई थी वो कहाँ हुई थी, 1875, लगभग अप्रोक्सीमेट 20 साल बाद ऐसा हुआ था, ठीक है। Its properties were found to be closer the Mendeleev prediction. एकदम, अ, कहा जाए ना, एकदम 100% तो नहीं सिमिलर, लेकिन हाँ 99% क्या थी, सिमिलर थी। जो 20 साल पहले मेंडलीफ ने क्या किया था, प्रिडिक्ट किया था, किसके बारे में, इका एल्युमिनियम के बारे में, ठीक है। फिर समझते हैं। अब सपोज करो आज 2022 चल रहा है, ठीक है, 22 चल रहा है, आज मैंने डिस्कवर किया है, आज मैंने एक चीज बता दी है, एक प्रॉपर्टीज किसी एलिमेंट के बारे में बताई है ना, इका एल्युमिनियम के बारे में, ठीक है। 20 साल बाद क्या हुआ, 20 साल बाद कोई एलिमेंट मिला गैलियम ना, गैलियम मिला, उसकी प्रॉपर्टीज वही सिमिलर है जो आज मैंने बताई है, आज मैंने जो बताई है, ठीक है। तो डेफिनेटली यार मेरा स्टेटस बड़ा हो जाएगा। क्लियर है कि नहीं क्लियर है?
अब देखो, देखो similarly Mendeleev prediction of the X, X, ठीक है, another element eka silicon, eka silicon meaning beyond the silicon, which could be placed below the silicon in his periodic table. मतलब उन्होंने क्या किया था, इका सिलिकॉन के बारे में भी क्या किया था, प्रिडिक्शन किया था। क्लियर है? और उसका नाम क्या था बेटा, जर्मेनियम, ठीक है। And his properties were found to be similar of the periodic table prediction. इसकी भी प्रेडिक्शन क्या थी, सेम ही थी। यहां से बेटा क्वेश्चन आपके बनते हैं, ठीक है। आपसे पूछेगा एका एल्युमिनियम का नाम क्या था, क्लियर है। कह रहे हैं correction of doubtful atomic masses, उन्होंने क्या किया था, करेक्शन कर दिया था डाउटफुल एटॉमिक मासेस। कुछ एटॉमिक एलिमेंट्स के एटॉमिक मासेस में क्या था, डाउटफुल थे, ठीक है। उन्होंने क्या किया था, उसको करेक्शन करने लगे। क्या, the atomic mass of the barium, ठीक है, beryllium was corrected from the 13 to 9 कर दिया, 13 टू 9 कर दिया, ठीक है, किसका, बेरिलियम का। फिर समझो correction of the doubtful atomic masses ना। अब इस चीज को समझो, ये क्या होता है। सपोज करो तुम्हारी एक केमिस्ट्री की कॉपी है, ठीक है, तुम्हारी एक केमिस्ट्री की कॉपी है ना, उसको जब मैंने चेक किया ना, तुमको 40 मार्क्स दिया, कितने में से, 50 में से ना। फिर दोबारा किसी टीचर ने चेक किया, या फिर कहो मैं ही मैंने ही चेक किया, अब की बार कितना नंबर दे दिया, 45, क्लियर है ना। तो कुछ लोग कहेंगे ही, क्या कहेंगे, कुछ लोग तो यही कहेंगे या फिर 40 वाला रॉन्ग था या फिर 45। अगर आप सही हैं, अगर आप सही हैं तो कैसे चेंजेस आ सकते हैं, नहीं चेंजेस तो नहीं आ सकते ना, ठीक है। डाउटफुल में क्या होता है, करेक्शन होना लाजमी है, क्लियर है। फिर defects in Mendeleev periodic table, ठीक है, पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन। अब इस चीज को समझते हैं, पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन में क्या दिक्कत आती है। आज भी periodic table में पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन यार क्या है, क्लियर नहीं है, ठीक है। देखो समझाते हैं तुमको। हाइड्रोजन की साइज क्या है, due to size according, due to size according इसको ग्रुप फर्स्ट में रखा गया है, मतलब इसको किसके साथ रखा गया है, एल्कली मेटल के साथ।
ठीक है, क्योंकि इसकी साइज बहुत क्या है, छोटी है, इसकी साइज क्या है, बहुत छोटी है, इस वजह से ही अपने इलेक्ट्रॉन को होल्ड नहीं कर पाता है। और क्या करता है, H प्लस आयन की क्या कर देता है बेटा, फॉर्मेशन। H प्लस आयन का मतलब प्लस वन वैलेंसी, प्लस वन वैलेंसी किसकी है, ग्रुप नंबर फर्स्ट की है। क्लियर है। अब हाइड्रोजन में क्या देखा गया, हाइड्रोजन में डाइटॉमिक देखा गया। डाइटॉमिक मतलब के सेल में कितने इलेक्ट्रॉन, टू इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं ना। और ये कब होंगे, जब हाइड्रोजन क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा ना, एक इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा, तो बनाएगा क्या, H माइनस वन। क्या बनाएगा, H माइनस वन। और माइनस वन वैलेंसी किसकी होती है बेटा बताओ, हेलोजन की। ठीक है, ये किसकी वैलेंसी होती है बेटा, हेलोजन की। तो हाइड्रोजन को दो जगह रखा गया है, ग्रुप फर्स्ट में और हेलोजन के साथ। ठीक है, कुछ बच्चों का कंफ्यूजन होगा, सर हमारी periodic table में तो नहीं रखा गया। बेटा वो देखो एनसीईआरटी की बुक है, ठीक है, आप नेट पे सर्च करना तो वहां पे जो अच्छी periodic table होती है उसमें बेटा ये चीज मेंशन है। क्लियर है, ठीक है, देख लेना वहां पे। फिर कह रहा है पोजीशन ऑफ आइसोटोप्स। देखो इनकी जो periodic table थी increasing of increasing of atomic mass के अकॉर्डिंग थी। ठीक है, इंक्रीजिंग ऑफ एटॉमिक मास की थी। जैसे अब देखो, जैसे क्लोरीन 17 होता है, क्लोरीन 35 होता है ना, दो आइसोटोप्स होते हैं, तो क्लो, क्लोरीन को कितना मिलना चाहिए, टू पोजीशन मिलनी चाहिए थी ना, इनको टू पोजीशन मिलनी चाहिए थी। क्यों दो पोजीशन में, क्योंकि इंक्रीजिंग ऑफ एटॉमिक मास के अकॉर्डिंग आ रहा है ना बेटा। ठीक है, लेकिन मिली कितनी, एक। तो ये सब बेटा क्या थे, जब कोई जब कोई क्वेश्चन पूछ रहा है क्लास में, जैसे सपोज करो कोई टीचर है ना, आप कैसे जानते हो कि कोई टीचर अच्छा पढ़ाता है? भाई अच्छा तो सभी पढ़ा सकते हैं ना, पढ़ के आए खर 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 पढ़ाना शुरू कर दिए ना, बढ़िया भी था, अच्छा भी तुमको लगा, लेकिन आपकी क्वेरी को, अगर आपकी क्वेरी को कोई बता ले रहा है तो डेफिनेटली वो अच्छा टीचर है। इसी तरीके से जब मेंडलीफ से क्या पूछा गया, पूछा गया क्वेश्चन का मतलब कि तुम आइसोटोप्स को ना, आइसोटोप्स के बारे में ये बताओ कि आइसोटोप्स को तुमने एक ही पोजीशन क्यों दी है। भाई देनी कितनी चाहिए थी, दो दिए तुम यार एक हो, तो कुछ ना कुछ तो बताओ, इसके बारे में एक्सप्लेन करो क्यों दिया है, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं था। यही केस क्या तो हाइड्रोजन के केस में हुआ था। भाई हाइड्रोजन की पोजीशन भी इन्होंने क्या किया था, डाउटफुल कर दिया था, डाउटफुल कर दिया था इन्होंने, हाइड्रोजन को एक ही प्लेस दिया था, ठीक है। आज भी मॉडर्न periodic table में हाइड्रोजन को कितना प्लेस है, दो प्लेस। तो ऐसे ऐसे जो डाउट्स थे लोगों साइंटिस्टों ने इनसे पूछा और इन्होंने क्या किया, कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाया। क्लियर। सम डिसिमिलर एलिमेंट, कुछ डिसिमिलर एलिमेंट को क्या किया गया था, साथ में रख दिया गया था। जैसे आपको पता है ना, जैसे सपोज करो आ, पढ़ने वाले बच्चों को और ना पढ़ने वाले बच्चों को एक ही क्लास में रख दिया जाए ना, तो पता चला टीचर पढ़ा रहा है, बच्चा कंसंट्रेट है, कुछ बच्चे कंसंट्रेट हैं और पीछे हुआ हुआ हो रहा है ना, मजा नहीं आएगा यार ना। तो कैसे पढ़ने में मजा आता है, पढ़ने में ऐसे मजा आता है कि यार तीस बच्चे हो, पच्चीस बच्चे हो, ठीक है, पढ़ने में तो देखो जैसे आ, मेरा कॉन्सेप्ट है ना, कोचिंग चलाने का एकदम क्लियर कॉन्सेप्ट मेरा रहता है कि बहुत पहले तो बहुत भीड़ नहीं करनी है, पच्चीस बच्चे हैं, पच्चीस से तीस बच्चों को आप क्लास में लीजिए बस। अगर आप पैंतालीस बच्चे चालीस बच्चे की क्लास चला रहे हैं तो यार अगर बच्चा इतना समझदार है तो डेफिनेटली वो क्या करेगा, स्कूल में ही समझ सकता है ना। तो क्या करना है, किसी भी चीज को सिस्टमेटिक ढंग से चलाने के लिए क्वांटिटी क्या करनी पड़ेगी, कम करनी पड़ेगी, और सिमिलर एलिमेंट्स को क्या करना पड़ेगा, सिमिलर स्टूडेंट को क्या करना पड़ेगा, एक जगह रखना पड़ेगा। इसी तरीके से क्या हुआ, मेंडेलीव की periodic table में देखो, लिथियम सोडियम पोटेशियम के साथ इन्होंने क्या कर दिया, क्वाइंस एलिमेंट। क्वाइंस का मतलब ये होता है जिससे क्वाइन बनाया जा सकता है, क्वाइन, ठीक है। ए you, C U और ए जी को क्या कर दिया था, कॉपर, सिल्वर और गोल्ड को क्या कर दिया था, साथ में रख दिया था। यार कैसे हो सकता है, नहीं पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। डिसिमिलर एलिमेंट को उन्होंने क्या कर दिया था, साथ में रख दिया था, ठीक है।
अब देखो anomalous pair of the elements, ठीक है, anomalous pair of the element में देखो कुछ कंफ्यूजन हो गया, फिर से मेंडलीफ से पूछा गया, फिर से मेंडलीफ से ये पूछा गया। देखो जैसे आर्गन, आर्गन का जो एटॉमिक मास है वो कितना है, 39.9, इज प्लेस्ड बिफोर पोटेशियम ना, क्या कर दिया गया था, रख दिया गया था पहले कब, और पोटेशियम से, और पोटेशियम का कितना होना चाहिए 39.1। इसके बारे में भी कोई एक्सप्लेनेशन मेंडलीफ नहीं दे पाए, क्लियर है, इसके बारे में मेंडलीफ कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाए। कहते हैं ना यार, जब किसी के पीछे हाथ धो के पड़ा जाता है ना, साइंटिस्ट इनके पीछे नहा धो के पड़ गए थे, तो बहुत सारी डिमेरिट्स आई। देखो अब कोई ये कहेगा सर गलतियां तो सबसे होती है ना, यार गलतियां तो भगवान से होती है, तो ठीक है, हर चीज में, हर कहा जाता है गीता में ये कहा गया है, हर 10 मिनट में एक आदमी, एक इंसान गलतियां कर रहा है, अगर वो जीवित है, अगर नहीं जीवित है तो फिर वो गलतियां नहीं करेगा, क्लियर। तो कोबाल्ट, कोबाल्ट का जो एटॉमिक नम-, एटॉमिक मास होता है 58.9, ठीक है, प्लेस बिफोर निकिल 58.6। इसी तरीके से क्या था, टेलियम का था, इनका कंफ्यूजन 127.6 था, इस प्लेस बिफोर द आयोडीन, ठीक है, क्लियर। यहाँ पे मेंडलीफ की periodic table मेरी क्लोज होती है। अब नेक्स्ट वीडियो में मॉडर्न periodic table लेके आएंगे, एक दो दिन में आपका मॉडर्न periodic table, उससे रिलेटेड प्रॉपर्टीज और आपका कंप्लीट चैप्टर आ जाएगा, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और यार अप, अपने फ्रेंड तक पहुंचाओ, ठीक है। और अगर हो सके तो यार आप लोग क्या कर दिया करो, एक स्टेटस लगा दिया करो थोड़ा अपने व्हाट्सअप पे, इससे बहुत ज़्यादा तो नहीं यार कुछ कह सकते हैं कुछ मुझे मिलने वाला है, ऐसा कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा कि जिससे और रातों में क्या हो सकता है वीडियो बनता बना सकता हूँ मैं। देख सकते हो कि रात में शायद 1 बज रहे हैं, देख लो तुमको दिखाते हैं, 1 बज रहा है और रात के वीडियो बन रहा है तुम्हारा, देख लो, देख लो। तो ठीक है, कोई इसमें नहीं है, ऐसा नहीं कि कुछ मुझे, बस थोड़ा सा मोटिवेशन है, तो थोड़ा सा मोटिवेट करो आप लोग, तो डेफिनेटली चीजें और बेटर हो सकती है, ठीक है। चलो बाय, गुड नाइट।